हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट के साथ में। आज हम बात करने वाले हैं देखिए Orient Greenpowershare के बारे में, क्योंकि स्टॉक में देखिए ऑलरेडी बहुत ज़्यादा गिरावट हो चुकी है और स्टॉक जो है अब यहाँ से आपको रिवर्सल करते हुए देखने को मिल जाएगा। अभी मंडे के दिन यानी कि कल भी हो सकता है आपको रिवर्सल करते देखने को मिले, नहीं तो फिर मंडे को भी आपको जो है एक पॉजिटिव मोमेंटम स्टॉक में आते हुए देखने को मिल सकता है, क्योंकि देखिए स्टॉक के जो आरएसआई लेवल है वो बहुत ज़्यादा नीचे गिर चुका है। और क्या अभी स्टॉक के अंदर फ्रेश एंट्री के चांसेस बन रहे हैं, कहाँ से आपको बाइंग करनी चाहिए, डिप में बाइंग करनी चाहिए या फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग नहीं है कंपनी, तो जितने भी आज आपके डाउट्स हैं मैं सारे इस वीडियो के अंदर आज क्लियर करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए अगर आज की भी बात करूँ तो मैं लगभग पाँच परसेंट तक जो है स्टॉक में गिरावट हुई है। लास्ट क्लोजिंग जो हुई है वो लोअर सर्किट के अंदर हुई है। पिछली क्लोजिंग जो है दस रुपये पाँच पैसे पे थी और आज जो है पचास पैसे की गिरावट के साथ जो है नौ रुपये पचपन पैसे पे अपनी क्लोजिंग देते हुए नजर आया Orient Greenpowershare. देखिए स्टॉक की अगर मैं बात करूं तो ये स्टॉक जो है फंडामेंटली कंपनी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर आपने इन्वेस्टमेंट की है तो पेशेंस रखें, स्टॉक के अंदर घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये स्टॉक आपको कभी भी रिवर्सल करते हुए देखने को मिल जाएगा, क्योंकि आरएसआई लेवल जो है बहुत ही ज़्यादा नीचे आ गया है। उसकी वजह से जो है अब तेज़ी के चांसेस जो हैं स्टॉक के अंदर बनने वाले हैं। और एक गिरावट की वजह है कि एफआईआई ने जो है अपना लगभग दो लाख करोड़ का पैसा जो है इन्वेस्टमेंट कर रखी थी, वो सारा जो है स्टॉक मार्केट से निकाल लिया है। लेकिन डीआईआई जो है और ज़्यादा खरीद रही है स्टॉक, जितने भी ज़्यादा नीचे गिर रहे हैं, बड़े-बड़े स्टॉक्स गिर रहे हैं, मार्केट पूरे जो है आपको गिरते हुए देखने को मिल रहा है आठ दस दिन से, लेकिन जिसकी वजह से जो है मार्केट उठने वाला है। डीआई जो है बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट जो है एफआईआई के निकालने के बाद जो है करने लगी है स्टॉक्स के अंदर, और आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम आने वाले दिनों के अंदर स्टॉक मार्केट में देखने को मिल जाएगा। बात अगर मैं पाँच दिन की चार्ट की करूँ तो पाँच दिन में स्टॉक ने देखे लगभग लगभग दस परसेंट तक की गिरावट जो है अभी तक हमें देखने को मिली है। पाँच दिन के अंदर लगभग एक रुपये दस पैसे तक जो है स्टॉक टूट चुका है। बात अगर एक महीने की करूँ तो एक महीने में भी कोई रिटर्न्स तो स्टॉक ने दी नहीं दिए हैं। बहुत सारे लोगों ने ऊपर के लेवल पे बाइंग कर रखे हो तो उनको लगभग लगभग अच्छा खासा नुकसान जो है अभी Orient Greenpowershare से देखने को मिल रहा होगा। अगर एक महीने में भी देखें स्टॉक लगभग तेईस परसेंट तक गिर चुका है और दो रुपये पचानवे पैसे यानी कि लगभग लगभग बारह रुपये तक स्टॉक गया था और वहाँ से जो है साढ़े बारह तक गिरावट जो स्टॉक के अंदर लगातार बनी हुई है। बात अगर मैं छः महीने के चार्ट की करूँ तो छः महीने में स्टॉक ने देखे लगभग लगभग छप्पन परसेंट के रिटर्न ही अपने निवेशकों को दिए हैं और वहाँ से जो अट्ठाईस रुपये का एक हाई लगाया था लगभग जनवरी के अंदर, और वहाँ से जो है स्टॉक में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। स्टॉक अभी साढ़े नौ रुपये तक आ चुका है अट्ठाईस रुपये से गिरते गिरते। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब मुझे और मोटिवेट करता है ताकि सही स्टॉक्स के बारे में सही टाइम पे सही जानकारी आप लोगों तक मैं पहुंचा पाऊँ। अगर बात करूँ तो मैं आज के वॉल्यूम की, तो देखिए गिरावट के टाइम पे भी लगभग 25 लाख का जो है वॉल्यूम स्टॉक के अंदर आते हुए देखने को मिल रहा है। लोअर सर्किट लगा है, मार्केट क्लोजिंग के टाइम जो है लोअर सर्किट में ही अपनी क्लोजिंग दी है, फिर भी वॉल्यूम पे अगर आप देखेंगे तो गिरावट के टाइम पे भी अगर इतना हैवी वॉल्यूम जो है स्टॉक के अंदर आ रहा है, साढ़े पच्चीस लाख शेयर्स का वॉल्यूम, तो अपने आप में स्टॉक में बहुत पोटेंशियल है और यहाँ से जो है स्टॉक आपको कभी भी रिवर्सल के मोड में देखने को मिल जाएगा। अगर मैं कंपनी के ओवरव्यू की बात करूँ तो देखिए कंपनी कितनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, तो सात सौ सोलह करोड़ का मार्केट कैप है। पी रेशियो जो है वो लगभग देखिए थर्टीन पॉइंट सेवन नाइन का है, यानी कि बाइंग जोन में है। PB ratio price to book value जो है वो वन पॉइंट सिक्स वन और बुक वैल्यू पर शेयर जो 5.94 है, फेस वैल्यू जो स्टॉक की वो भी दस रुपये की है। तो ओवरऑल अगर बात करूँ तो फंडामेंटली जो है कंपनी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। पेशेंस रखें स्टॉक मार्केट से, तभी आप प्रॉफिट कमा सकते हैं जब आप पेशेंस रखेंगे, क्योंकि स्टॉक मार्केट जो है वो आपका पेशेंस टेस्ट हमेशा करती है। और जिन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखी है Orient Green Power share के अंदर, वो अपनी, आप अपना पेशेंस बनाए रखें, क्योंकि स्टॉक जो है आपको आने वाले टाइम में बहुत बढ़िया मल्टीबैग रिटर्न्स दे सकता है। आरएसआई लेवल की बात करूँ तो देखिए आरएसआई लेवल जो है बहुत ज़्यादा गिर चुका है, यानी कि अभी यहाँ से रिवर्सल आपको कभी भी स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे अगर किसी ने बाइंग कर रखी है तो प्लीज़ होल्ड करें, और जिन्होंने फ्रेश एंट्री लेनी है तो अभी चांसेस बन रहे हैं फ्रेश एंट्री के स्टॉक के अंदर। बात अगर प्राइस परफॉर्मेंस की करूँ तो देखिए आज जो है पैंतीस छत्तीस लाख का वॉल्यूम आया है, एक साल में तीन सौ चौंतीस परसेंट के रिटर्न दिए हैं। Orient Green Power share के बारे में एक मैंने पहले वीडियो बनाया था, फुली कंप्लीट एनालिसिस किया था स्टॉक का कि क्या कंपनी करती है, कौन कौन से क्लाइंट्स हैं, कहाँ कहाँ पे कंपनी के हेडक्वार्टर्स हैं, किन किन स्टेट्स में जो है कंपनी अपना कारोबार कर रही है और कंपनी क्या करती है, कंपनी का क्या एम है, सब मैंने बताया था, एक वीडियो बनाया था कंप्लीट एनालिसिस का, आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे जाके। लेकिन जो कंपनी है एक्चुअल में वो देखिए पावर डिस्ट्रीब्यूशन और पावर जनरेशन का काम करती है थ्रू सोलर सेल्स के थ्रू, यानी कि सोलर प्लांट लगा के उनके थ्रू जो है पावर जनरेशन का काम करती है और साथ में जो है डिस्ट्रीब्यूशन का भी काम जो है Orient Green Power share company जो है करती है। बात अगर प्रमोटर होल्डिंग की करूँ तो देखिए फिर भी अच्छी खासियत थर्टी फोर परसेंट जो है प्रमोटर्स की होल्डिंग है, सिक्सटी परसेंट पे पब्लिक है और फोर पॉइंट टू परसेंट पे डी I A की होल्डिंग है। और देखिए एफ I I ने पैसे निकाल लिए हैं, zero point four nine percent ही उनकी होल्डिंग है। तो डी I A जो है स्टॉक्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रही है एफ I I के पैसा निकालने के बाद में, क्योंकि इन्फ्लेशन जो है मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन की वजह से जो है स्टॉक आपको गिरते हुए देखने को मिल रहे हैं और इन्फ्लेशन की वजह से ही जो है एफ I I ने अपना पैसा जो है स्टॉक मार्केट से निकाल लिया लगभग दो लाख करोड़ का, और उसकी वजह से जो है स्टॉक मार्केट के जितने भी बड़े बड़े शेयर्स हैं आपको गिरते हुए देखने को मिल रहे हैं। और यही सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी है इस टाइम की, हमेशा गिरते हुए स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि स्टॉक जब भागेंगे अब, क्योंकि एक तो कोरोना ने बहुत ज़्यादा स्टॉक को गिरा दिया था पिछले साल जब 2020 में जो कोरोना आया था उसकी वजह से स्टॉक मार्केट बुरी तरीके से क्रैश हुआ था। वहाँ से जो अगर आप देखेंगे इन्वेस्टमेंट जिस टाइम उसने उस टाइम किसी ने की थी तो उनको अच्छे खासे रिटर्न जो है दो साल में स्टॉक मार्केट से मिल चुके हैं। और स्टॉक अभी फ़िलहाल देखिए वैसे ही मूड में है, स्टॉक मार्केट बहुत ज़्यादा गिर चुका है। यहाँ से अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं किसी भी स्टॉक में तो आने वाले टाइम में अच्छे खासे रिटर्न जो है आपको मिलने वाले हैं।